नमस्कार जी, मैं मंजू। मेरे गार्डन में जो इस टाइम AmaryllusLily के ढेर सारे खूब सारे flowers खिल रहे हैं, तो मैंने कुछ दिन पहले ही जो वीडियो बना के आपको दिखाया था, बर्ड्स बनी हुई थी, तो अब इतने सारे खिल गए हैं कि बहुत ही ये खूब लग रहे हैं, बहुत ही देखने में ब्यूटीफुल लग रहे हैं। तो इसके साथ साथ आप और भी कई सारे पौधे जो तैयार कर रहे होंगे जैसे गर्मियों के, तो आज मैं आपको छः पौधे बताऊंगी कि वो बड़े ही हार्डी और परमानेंट होते हैं। तो एक बार ये लगा तो बस थोड़ी सी केयर करनी पड़ती है, तो हमेशा ही वो गार्डन में बने रहते हैं। और वो छः कौन से हैं तो उनको मैं बताऊंगी कि आप जो पुराने पौधे हों या न्यू निकल रहे उन्हें ट्रांसप्लांट कर सकते हैं, सीड से भी लगा सकते हैं या फिर उनकी कटिंग्स भी कईयों की लगा सकते हैं। तो आने वाले टाइम में फिर आपका गार्डन पूरा जो है हरा भरा होगा। तो ये वही वाला पौधा जो छोटी सी जो मैंने छोटी सी बकेट में दिखाया था ना, ये उसी में ये देखो खिल रहे हैं। ये जो मैंने बकेट दिखाई थी कि इसमें है, तो ये देखिए इतने सारे इसमें फूल खिल रहे हैं कि मन कर रहा बस इनको देखते ही रह जाएं। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि वो छः कौन से हैं। तो नंबर एक पे जो मिराबिलिस कई सारे रंग के होते हैं, तो इसके जो मैंने ये देखा है सीड जो है सारा साल भर उगते रहते हैं। इस बारी मैंने छत पे जो मेरे पौधे लगे थे तो भरपूर सर्दियों में भी वो उनके छोटे छोटे पौधे लग रहे हैं और जो सर्दियों के लगे हैं उनमें फूल आना भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो उनके नीचे जो खूब सारे पौधे अपने आप निकले हैं तो उनको आप गमलों में ट्रांसप्लांट कर सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से, या फिर इनके जो ट्यूबर भी होते हैं पुराने, तो ट्यूबर निकाल के ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। तो एक हो गया मिराबिलिस। और नंबर दो पे पार्चुलका पर्सलेन, इसकी खूब सारी कटिंग्स लेके आप अलग अलग गमलों में इसकी कटिंग्स लगा सकते हैं। और ये भी परमानेंट पौधे हैं, ये हमेशा ही गार्डन में बने रहते हैं, बस थोड़ी सी केयर करनी पड़ती है कि जैसे बरसात के टाइम जो बहुत ज़्यादा जहाँ ड्रेनेज सिस्टम बढ़िया होना चाहिए, खूब सारा पानी जैसे नहीं होना चाहिए, मिट्टी जो भुरभुरी जैसी होनी चाहिए, तो ये सब ध्यान रखना है। तो ये पर्सलेन लगा सकते हैं। नंबर तीन पे पार्चुलका मॉस रोज़, तो ये भी बहुत ही बढ़िया लगते हैं जो कटिंग से तैयार हो जाते हैं। एक तो सीड वाले सीड भी लगा सकते हैं और जो हाइब्रिड वाले होते हैं और जो देसी वाले होते हैं ये भी कई रंगों में पाए जाते हैं, तो इनकी आप कटिंग्स लगा सकते हैं। पार्चुलका मॉस रोज़, एक नंबर टू पे पार्चुलका पर्सलेन, नंबर तीन पे पार्चुलका मॉस रोज़। तो ये दोनों ही पार्चुलका में आते हैं, पर पर्सलेन अलग होते हैं, मॉस रोज़ अलग होते हैं।
फोर्थ नंबर पे हमारा बहुत ही हार्डी प्लांट जो है क्यूबन बटरकप। तो क्यूबन बटरकप के सीड्स जो आप डाल सकते हैं, जहाँ जहाँ कहीं भी एक बारी लगा दिए जाएँ तो सीड्स यहाँ कहीं गिरते हैं तो वहाँ ढेर सारे पौधे निकल आते हैं, उन्हें आप ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। और नंबर पाँच पे अपराजिता क्लिटोरिया के सीड्स आप डाल सकते हैं और पुराने पौधे भी ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। और नंबर छः पे समर पॉइंटसिटिया, समर पॉइंटसिटिया लगा दीजिए, उसके भी पौधे खूब सारे इधर उधर पड़े सीड जो न्यू न्यू तैयार होते रहते हैं उन्हें ट्रांसप्लांट भी कर सकते हैं। जहाँ पुराने पौधे मैं तो खैर रखती ही नहीं हूँ, उनकी कटिंग कर दी जाए, हार्ड प्रूनिंग कर दी जाए तो उनकी न्यू ग्रोथ हो जाती है और सीड जगह जगह वीड की तरह तैयार होते हैं तो वो आप लगा सकते हैं। तो ये जो छः मैंने प्लांट्स बताए हैं, एक बारी आपके गार्डन में आ जाएं तो फिर ये कभी भी ख़त्म नहीं होते हैं और आपका गार्डन जो हमेशा ही जो ये जगह में इधर उधर जो बीड्स की तरह ये निकल आते हैं और आपको निकाल निकाल के इन्हें फेंकना भी पड़ता है। जो ज़रूरत, जितनी ज़रूरत है उतने आप रख लीजिए, उतने आप अपने गमलों में अपने हिसाब से जितने तैयार करने हैं बना दीजिए। और समर पॉइंटसिटिया की तो मैंने बताया ना, आप इसकी हेज भी तैयार कर सकते हैं, बॉर्डर तैयार कर सकते हैं, इसका मिनी गार्डन तैयार कर सकते हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया लगते हैं। अगर क्यारी में लगाना चाहते हैं तो क्यारी में भी आप इसका बॉर्डर बना सकते हैं। और ये पूरा साल मैंने देखा है कि मेरे गार्डन में जैसे गर्म इलाके वाले हैं हम, बहुत ज़्यादा ठंड जैसे नहीं होती तो पूरा साल भर ही रहते हैं। नमस्ते जी, शुक्रिया।